नमस्कार साथियों, Infusion Notes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज हम आपके सामने मार्च महीने का Rajasthan का करंट अफेयर्स लेकर प्रस्तुत हुए हैं। इसमें महत्वपूर्ण प्रश्न है मार्च महीने के जो तैयार किए गए हैं हमारी टीम के द्वारा, जो आपके लिए आगामी परीक्षा जो भी R S S I junior accountant संगणक की है, उसके लिए ये प्रश्न आपके लिए रामबाण साबित होंगे। इसमें आसान भाषा में इनको तैयार किया गया है, उनसे व्याख्या संबंधित भी कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट दिए गए हैं जिनसे प्रश्न बनेंगे। तो आइए शुरू करते हैं मार्च महीने का करंट अफेयर। सबसे पहला प्रश्न है, जापानी तकनीक से ऑक्सीजन पॉकेट्स राज्य में कहाँ बनाए जा रहे हैं? City park Jaipur. इसका आंसर होगा सिटी पार्क जयपुर। जापानी तकनीक से ऑक्सीजन पॉकेट्स राज्य में कहाँ बनाए जा रहे हैं? तो आंसर होगा सिटी पार्क जयपुर। पार्क के एक पॉकेट, इसकी व्याख्या करते हैं। पार्क के एक पॉकेट की 8000 स्क्वायर फीट भूमि पर 35 प्रजातियों के करीब 3000 पेड़ लगाकर इसे घने जंगल का रूप दिया जाएगा। मतलब ये है कि ऑक्सीजन के लिए जितने भी पेड़ लगाए जाएंगे, उनके ऑक्सीजन के लिए जितने भी पेड़ लगाए जाएंगे उससे वातावरण में ऑक्सीजन की उपलब्धता ज़्यादा रहेगी। इसलिए यह एक पहल शुरू की गई है कि जापानी तकनीक से ऑक्सीजन पॉकेट्स राज्य में कहाँ बनाए जा रहे हैं, तो आंसर होगा सिटी पार्क जयपुर। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। शंकर ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन में ग्लोबल हैकाथॉन का शुभारंभ किसने किया? आंसर होगा कलराज मिश्र, जो कि राज्यपाल है। कलराज मिश्र ने जयपुर के समीप कुक स्थित शंकरा ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन में शंकरा ग्लोबल हैकाथॉन और युवा महोत्सव के अवसर पर संबोधित भी किया। इसकी इस उद्घाटन किया। इस, इस, इस समय पर उन्होंने अपना भाषण भी दिया। ये इस चर्चा में आपको प्रश्न पूछेगा, शंकरा ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन में ग्लोबल हैकाथॉन का शुभारंभ किसने किया, तो आपका आंसर होगा कलराज मिश्र ने। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में बारह हाल ही में बारां के रामगढ़ कुंजी श्वास को कौन से क्रम का कंजर्वेशन रिजर्व बनाया गया है? तो आंसर होगा बाईसवां। आंसर क्या होगा आपका? बाईसवां। बाईसवां कंजर्वेशन है इसको, बाईसवां है। बारां के रामगढ़ कुंजी श्वास को कौन से क्रम का कंजर्वेशन रिजर्व बनाया गया है? यहाँ से प्रश्न बनेगा, आपका आंसर होगा बाईसवां। रामगढ़ कुंजी श्वास प्रदेश का बाईसवां कंजर्व बना है। यह कुल 3808.4 वर्ग क्षेत्र में फैला हुआ है। ये पूछ सकता है इसका क्षेत्रफल कितना है, तो तीन हजार आठ सौ आठ पॉइंट चौरासी वन क्षेत्र इसका क्षेत्रफल है। कहाँ पे है? बारह पे है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। गायत्री देवी यादव को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने हाल ही में कौन सी श्रेणी में सम्मानित किया? जल योद्धा श्रेणी में सम्मानित किया। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आपको कहीं ना कहीं किसी भी पेपर में ये प्रश्न आपको अवश्य रूप से देखने को मिलेगा। प्रश्न पूछेगा क्या कि गायत्री देवी को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कौन सी श्रेणी में सम्मानित किया, तो आपको आंसर होगा जल योद्धा श्रेणी में। गायत्री देवी का संबंध सांभर यानी जयपुर से है। इनका पूछे कौन से डिस्ट्रिक्ट से है इनका संबंध है, तो आपका आंसर होगा जयपुर से है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जल योद्धा श्रेणी में पुरस्कार स्वच्छ जल शक्ति सम्मान समारोह, अब पूछे कौन सा समारोह था इसमें स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान समारोह में ये इनको अवार्ड दिया। किसको दिया? गायत्री देवी को दिया। गायत्री देवी का संबंध किससे है? जयपुर से है।
ये प्रश्न आपको याद रखना है कि इनका संबंध किससे है, जयपुर से है। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आने लायक प्रश्न है, इसको याद कर लीजिएगा। ये प्रश्न किसी भी परीक्षा में आ सकता है। इससे पहले वाला प्रश्न भी रामगढ़ कुंजी सुवास को कौन से क्रम का रिजर्व, कौन से क्रम का कंजर्वेशन रिजर्व बनाया गया है, तो ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। अगले प्रश्न पर बात करते हैं। भारत जन औषधि परियोजना के तहत राज्य में जन औषधि औषधि विरासत के साथ हेल्थ हेरिटेज वॉक कहाँ आयोजित की गई? इसका आंसर होगा जयपुर व जोधपुर में आयोजित की गई। क्या प्रश्न है कि भारतीय जन औषधि परियोजना के तहत राज्य में जन औषधि विरासत के साथ हेल्थ हेरिटेज वॉक कहाँ आयोजित की गई? आंसर होगा जयपुर व जोधपुर में। जन औषधि एक मार्च से सात मार्च तक बनाया बनाया गया जन औषधि दिवस। अब ये पूछे जन औषधि दिवस कब मनाया गया, तो इस औषधि दिवस एक मार्च से सात बजे तक मनाया जा रहा है, जिसके तहत ये हेल्थ हेरिटेज वॉक आयोजित किया जा रहा है, आयोजित किया गया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। अगला प्रश्न है, भारत सरकार के सामाजिक न्याय व अधिकारिता विभाग ने देश के देश को नशे के जंजाल से बाहर निकालने के लिए राज्य के किस स्थान के साथ एमओयू किया? यह प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आएगा। भारत सरकार का पर भारत सरकार से संबंधित है, देश से संबंधित प्रश्न है, Rajasthan का उससे Rajasthan का उससे लिंक है, तो ये प्रश्न आपकी परीक्षा में अवश्य रूप से आएगा। प्रश्न क्या है? भारत सरकार के सामाजिक न्याय व अधिकारिता विभाग ने देश के देश को नशे के जंजाल से बाहर निकालने के लिए राज्य के किस संस्थान के साथ एमओयू किया है? आपका आंसर होगा ब्रह्म कुमारी संस्थान। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। दोनों के बीच कितने साल का एमओयू हुआ है? तो तीन साल का एमओयू हुआ है। राष्ट्रव्यापी अभियान चलाकर 10 करोड़ लोगों को नशा मुक्त कराने का लक्ष्य रखा गया है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, किसी न किसी परीक्षा में आपको जरूर देखने को मिल सकता है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में सवाई मानसिंह मेडिकल कॉलेज के प्लेटिनम जुबली समारोह में डेस्टी डिस्टिंग्विश्ड एल्यूमिनस अवार्ड किसे दिया गया? डिस्टिंग्विश्ड एल्यूमिनस अवार्ड किसे दिया गया? डॉक्टर मालती गुप्ता को। हाल ही में सवाई मानसिंह मेडिकल कॉलेज के प्लेटिनम जुबली समारोह में डिस्टिंग्विश्ड एल्यूमुन्स एल्यूमुन्स अवार्ड किसे दिया गया? आंसर होगा डॉक्टर मालती गुप्ता। डॉक्टर मालती गुप्ता Rajasthan की प्रथम एमसीएम डिग्री प्राप्त प्लास्टिक सर्जन व शहद में मानव स्वास्थ्य को सुरक्षित रखने की तकनीक पर शोध कार्य करने वाली विश्व की एकमात्र शख्सियत है, इसलिए ये प्रश्न इंपॉर्टेंट रहेगा आने वाली परीक्षा में। इससे प्रश्न आएगा कि प्लेटिनम जुबली समारोह में एल्यूमिनस अवार्ड किसे दिया गया? आपका आंसर होगा डॉक्टर मालती गुप्ता को दिया गया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में श्रम मंत्री सुखराम बिश्नोई ने श्रमिक सुविधा एवं सूचना केंद्र का लोकार्पण कहाँ किया? तो आंसर होगा सिरोही जिले में किया। प्रदेश में पहली बार हो रहे इस इंटरनेशनल एक्सपो का आयोजन जोधपुर में होगा।
ये थोड़ा मिसप्रिंट हुआ हुआ है। प्रश्न ये है कि हाल ही में Rajasthan में श्रम मंत्री सुखराम बिश्नोई ने श्रमिक सुविधा एवं सूचना केंद्र का लोकार्पण कहाँ किया? आंसर होगा सिरोही में। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हिंदूमल कोट श्री गंगानगर का थाना हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की रैंकिंग में किस स्थान पर आ गया? दस, दसवीं रैंकिंग पर आया है। यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि हिंदूमल कोट श्री गंगानगर हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की रैंकिंग में किस स्थान पर आ गया? आंसर होगा दसवीं रैंक पर आया है। यह रैंक पुलिस थाने में सुविधा व पुलिस कर्मियों के व्यवहार, खासकर महिला व बुजुर्गों की शिकायत सुनने के तरीके के ऊपर जारी की गई है। इसलिए ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि हिंदूमल कोट श्री गंगानगर का थाना हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की रैंकिंग में किस स्थान पर आया? तो आपका आंसर होगा दसवीं दसवीं रैंक मिली है, दसवां स्थान प्राप्त किया है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राज्य की विलास जानवे वरिष्ठ रंगकर्मी को किस वर्ष के संगीत नाट्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित, किस वर्ष के नाट्य वर्ष के संगीत नाट्य अकादमी पुरस्कार सम्मानित किया गया? वर्ष 2022 का इनको अवार्ड मिला है। यही याद रखना है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राज्य की विलास जानवे वरिष्ठ रंगकर्मी को किस वर्ष, ये है विलास जानवे वरिष्ठ रंगकर्मी है, इनको किस वर्ष संगीत नाट्य अकादमी के पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आपका आंसर होगा वर्ष 2022 के। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। Rajasthan में उच्च शिक्षा के क्षेत्र में शैक्षणिक सुधार हेतु फैकल्टी डेवलपमेंट एकेडमी की स्थापना कहाँ की जाएगी? ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आने लायक प्रश्न है, आपको किसी न किसी परीक्षा में देखने को मिलेगा। क्या है प्रश्न दोबारा सुन लीजिए कि Rajasthan में उच्च शिक्षा के क्षेत्र में शैक्षणिक सुधार, उच्च शिक्षा में शैक्षणिक शैक्षणिक सुधार हेतु फैकल्टी डेवलपमेंट एकेडमी की स्थापना कहाँ की जाएगी? आंसर होगा जयपुर में। इसके लिए 20 करोड़ रुपए का प्रावधान, उस लिए उस लिए इसके लिए बजट कितना है? तो आपका आंसर रहेगा 20 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। इसके अंदर 500 शिक्षकों का चयन प्रस्तावित है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। अटल प्रोग्रेस वे Rajasthan के किस जिले से होकर गुजरेगा? यह प्रश्न आपको वो देखने को मिलेगा, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसे आगामी परीक्षा में इसे प्रश्न बनेगा। यहाँ से अटल प्रोग्रेस वे से, अटल प्रोग्रेस वे Rajasthan के किस जिले से होकर गुजरेगा? तो आंसर होगा कोटा ववारा। यह प्रोग्रेस वे उत्तर प्रदेश की इटावा से होकर मध्य प्रदेश के भीड़ और मुनरेता होते हुए, मुरैना होते हुए कोटा जिले के खातौली से Rajasthan में आएगा। इस Rajasthan में इसकी लंबाई पूछे तो इकहत्तर पॉइंट चार किलोमीटर होगी, ये याद कर लेना। कहाँ से गुजरेगा? कोटा व बारह से गुजरेगा। इसकी लंबाई कितनी होगी Rajasthan में? इकहत्तर पॉइंट चार इसकी लंबाई Rajasthan में होगी। ये पूछेगा इसकी Rajasthan में लंबाई कितनी होगी, तो आंसर होगा इकहत्तर पॉइंट चार Rajasthan में इसकी लंबाई होगी। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं।
राजस्थान साहित्य उत्सव कुंभ 2023 का आयोजन कब किया गया? आंसर होगा 25 से 27 मार्च 2023 को किया गया। प्रश्न क्या है? राजस्थान साहित्य कुंभ का आयोजन कब किया गया? आंसर है 25 से 27 मार्च 2023 को जोधपुर जिले में राजस्थान साहित्य महोत्सव का आयोजन किया गया। अगले प्रश्न पर बात करते हैं। हाल ही में राज्य के किस जिले में पोटास खनिज के भंडार मिले हैं? तो इसका आंसर होगा हनुमानगढ़ जिले में पोटास के खनिज के भंडारण मिले हैं। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में राजस्थान स्कूल शिक्षा प्रदेश की ओर से जारी की गई रैंकिंग में कौन सा जिला शीर्ष पर रहा? तो इसका आंसर होगा चूरू जिला शीर्ष पर रहा। इस पर इस प्रश्न की थोड़ी व्याख्या देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ से कोई भी प्रश्न बन सकता है। राजस्थान स्कूल शिक्षा प्रदेश की ओर से जारी की गई रैंकिंग में चूरू जिले में तिरसठ, चूरू जिले ने तिरसठ पॉइंट जीरो अंक हासिल कर प्रदेश में पहला पायदान हासिल किया। चूरू जनवरी से लगातार शीर्ष पर बना हुआ है। अब ये पूछ ले भी कितना स्कोर था, तो तिरसठ पॉइंट जीरो अंक हासिल किए। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। राजस्थान की ओर से इंदिरा प्रियदर्शनी अवार्ड अवार्ड किसे दिया गया? ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। ये क्या प्रश्न आपको ऐसे का ऐसा छपा हुआ आगामी परीक्षा में मिलेगा। क्या प्रश्न है? राज्य सरकार की ओर से इंपॉर्टेंट है, लिख लेना इसको। राज्य सरकार की ओर से इंदिरा प्रियदर्शनी अवार्ड किसे दिया गया? आंसर होगा लक्षिता शर्मा व दिया अरोड़ा को दिया गया। यह अवार्ड बालिका शिक्षा फाउंडेशन की ओर से दिया जाता है। इस फाउंडेशन का अध्यक्ष मुख्यमंत्री होता है। इसकी स्थापना 30 मार्च उन्नीस सौ पचानवे में की गई। अभी इसका पूछ ले कि यह अवार्ड कौन देता है, तो ये अवार्ड देता है यह अवार्ड बालिका शिक्षा फाउंडेशन की ओर से दिया जाता है। इसका, इस फाउंडेशन का अध्यक्ष कौन होता है? मुख्यमंत्री इसका अध्यक्ष होता है। ये बातें इसमें नोट करने वाली है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मिलेट्स वर्ष के तहत राजस्थान मिलेट्स कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? इसका आंसर होगा दुर्गापुरा जयपुर में इसका आयोजन किया गया। इसका उद्देश्य मोटे अनाज यानी बाजरे के उत्पादन को बढ़ाना है। मोटे अनाज का वर्ष 2023 माना गया है। आपको पूछेगा अंतर्राष्ट्रीय मिलेट्स वर्ष के के तहत राजस्थान में मिलेट्स कॉन्क्लेव का आयोजन कहाँ किया गया? दुर्गापुरा जयपुर में किया गया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। राजस्थान की किस यूनेस्को विरासत के संरक्षण के लिए ऑस्ट्रेलिया के साथ एमओयू हुआ है? तो आंसर होगा जयपुर परकोटे का। जयपुर परकोटे को 2019 में यूनेस्को की धरोहर सूची में शामिल किया गया। इसके संरक्षण के लिए नगर निगम हेरिटेज जयपुर व ऑस्ट्रेलिया के संगठन के के पीडी कोर के बीच एमओयू हुआ है। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्नों में है। अगर पूछेगा तो यहीं से पूछेगा कि राजस्थान की किस यूनेस्को विरासत के संरक्षण के लिए ऑस्ट्रेलिया की संस्था के साथ एमओयू हुआ है? जयपुर परकोटा है, ऑस्ट्रेलिया की संस्था के साथ एमओयू हुआ है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में राजस्थान की किस योजना को राष्ट्रीय स्तर पर गोल्डन स्कॉच अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो आंसर होगा पालनहार योजना। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि किस राजस्थान की किस योजना को राष्ट्रीय स्तर पर गोल्डन स्कॉच अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा इसका पालनहार योजना। इस योजना की शुरुआत 8 फरवरी 2015 से हुई थी। ये आपको थोड़ा पूछ ले भी, इसको अवार्ड के लिए चयनित किया गया है तो आप बताइए इस योजना की शुरुआत कब हुई थी। एग्जामिनर का कोई पता नहीं चलता कि उसका दिमाग किसमें किस प्रकार का पेपर बना रहा है, इसलिए हमें जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनकी जानकारी होनी चाहिए। तो इसका आंसर होगा 8 फरवरी 2015 से हुई। इसमें अनाथ बच्चों का पालन किया जाता है। अनाथ बच्चे दो वर्ष की आयु के बाद आंगनबाड़ी में छह वर्ष बाद विद्यालय आने चाहिए, इसका उद्देश्य ये है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में बोरावास जोधपुर में मारवाड़ की पहली कौन सी यूनिवर्सिटी बनाए जाने की घोषणा की है? तो मेडिकल यूनिवर्सिटी की घोषणा बजट 2023-24 में स्वास्थ्य के क्षेत्र में की गई। इसके लिए बजट होगा 500 करोड़। ये हमने पहले भी चर्चा की थी कि मारवाड़ यूनिवर्सिटी है जो Rajasthan Marwar university Jodhpur medical university खोली जाएगी। इसके लिए बजट 2023-24 में कितने करोड़ का बजट प्रस्तावित था? तो आंसर होगा 500 करोड़। ये प्रश्न कहीं से पूछ सकता है, आपको कैसे प्रश्न पूछ सकता है बता दूंगा। बताऊं कि मारवाड़ पहली, जोधपुर में मारवाड़ की पहली कौन सी यूनिवर्सिटी खोली जाएगी? तो मेडिकल यूनिवर्सिटी खोली जाएगी। और कहाँ खोली जाएगी? तो जोधपुर में खोली जाएगी। और इसके लिए बजट क्या है? 500 करोड़। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं कि राज्य के प्रसिद्ध व्यक्तित्वों को पर्यटन और आतिथ्य क्षेत्र में अग्रिम भूमिका निभाने के लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार किसे दिया गया? ये प्रश्न है आपको आगामी परीक्षा में देखने को मिलेगा कि राज्य के किस प्रसिद्ध व्यक्तित्व को पर्यटन और आतिथ्य क्षेत्र में अहम भूमिका निभाने के लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया? उषा शर्मा को दिया गया। ये लिख लेना, आपको कहीं ना कहीं किसी भी परीक्षा में अवश्य रूप से छपा हुआ मिलेगा। आंसर होगा उषा शर्मा। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र ग्रेटर नोएडा में इंडिया एक्सपो मार्ट के दौरान साटे अवार्ड्स 2023 कार्य में Rajasthan की मुख्य सचिव उषा शर्मा को यह अवार्ड प्रदान किया गया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। Rajasthan की राजधानी में इंटरनेशनल राजस्थानी कॉन्क्लेव का आयोजन कब होगा? इसका आंसर है 23 से 24 सितंबर 2023 को होगा। आगामी पूछा है, ये देखिए क्या पूछा है, पूछा है प्रश्न में कि Rajasthan की राजधानी जयपुर में इंटरनेशनल राजस्थानी कॉन्क्लेव का आयोजन कब होगा? आंसर होगा 23 से 24 सितंबर 2023 को। 23 से 24 सितंबर 2023, ये आपको याद रखना है। इस कॉन्क्लेव में विश्व भर से प्रवासी राजस्थानी प्रवासी राजस्थानी इसमें सम्मिलित होंगे। प्रवासी सम्मान पुरस्कार का शुभारंभ होगा। इसके लिए अलग से 5 करोड़ के बजट की स्वीकृति मुख्यमंत्री ने दी है।
अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में जल जीवन जल जीवन मिशन योजना के तहत राज्य का कौन सा जिला 50 प्रतिशत आबादी को पानी के कनेक्शन देने में पर, प्रथम रहा? ये प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है, आंकड़ों वाला प्रश्न है, सीधा का सीधा प्रश्न पूछेगा एग्जामिनर आपसे। क्या पूछेगा कि हाल जिले जल जीवन मिशन योजना के तहत कौन सी जल जीवन मिशन योजना के तहत कौन सा तहत राज्य का कौन सा जिला 50 प्रतिशत आबादी को पानी के कनेक्शन देने में प्रथम रहा? तो आंसर होगा नागौर जिला है जो प्रथम में रहा है। कलेक्टर पीयूष सामरिया ने कहा कि जिले में लगातार काम चल रहा है। हर घर नल योजना के तहत 1500 गांवों की कमेटी बनाई गई है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। Rajasthan की किस जिले की पूर्व राज परिवार की अंतिम महारानी वह राजमाता सुशीला कुमारी का निधन हो गया? इनका संबंध था बीकानेर से। बीकानेर की राजमाता सुशीला कुमारी का 10 मार्च को निधन हो गया। इनका जन्म उन्नीस सौ उनतीस में डूंगर डूंगरपुर राज परिवार में हुआ था। ये कहाँ की है? अंतिम राज पूर्व किस जिले की पूर्व राजकुमारी की अंतिम महारानी पूर्व राज परिवार की किस जिले के पूर्व राज परिवार की अंतिम महारानी है वह राजमाता सुशीला कुमारी का निधन हो गया। ये इसका आंसर होगा बीकानेर। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना के निर्माण के लिए कितने करोड़ रुपए के वित्तीय प्रस्ताव को मुख्यमंत्री ने मंजूरी दी है? तो आंसर होगा चौदह दो सौ करोड़। तेरह जिलों में सिंचाई और पेयजल के समाधान के लिए शुरू की गई है। पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना के निर्माण के लिए कितने करोड़ रुपए के वित्तीय प्रस्ताव को मुख्यमंत्री ने मंजूरी दी है? तो चौदह हजार दो सौ करोड़ रुपए के वित्तीय प्रस्ताव को मुख्यमंत्री महोदय अशोक गहलोत ने मंजूरी दी है। ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। नहर सिंचाई से संबंधित कोई टॉपिक है, करंट का है, पूछ सकता है या उसमें टॉपिक है उसमें ये प्रश्न डाल सकता है एग्जामिनर। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। राजस्थान आवासन मंडल के आयुक्त जिन्हें वर्ल्ड एचआरडी ने प्रतिष्ठित विजनरी लीडर अवार्ड से सम्मानित किया, आंसर होगा पवन अरोड़ा। पवन अरोड़ा का पवन अरोड़ा को मुंबई में टाइम्स में की वर्ल्ड एचएमआरडी ने प्रतिष्ठित विजन विजनरी लीडर और प्रतिष्ठित वर्ल्ड सस्टेनेबिलिटी संस्था से ने सम्मानित किया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं कि Rajasthan के किस संस्थान में Rajasthan के किस संस्थान ने में भी है वेरिएबल लैब की स्थापना की जाएगी? हरीश चंद्र माथुर राजस्थान राज्य लोक प्रशासन संस्थान जयपुर में इसकी स्थापना की जाएगी। क्या है कि Rajasthan की किस संस्थान में बिहेवियरल लैब की स्थापना की जाएगी? तो आंसर होगा हरीश चंद्र माथुर राजस्थान राज्य लोक प्रशासन स्थान है जयपुर में इसकी स्थापना की जाएगी। ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, इससे पहले वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है कि राजस्थान आवासन मंडल के आयुक्त पवन अरोड़ा जिन्हें वर्ल्ड एचएमआरडी ने प्रतिष्ठित विजनरी लीडर अवार्ड दिया है, ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। ये प्रश्न आपको कहीं ना कहीं छपे हुए मिलेंगे। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं।
जोधपुर में आयोजित होने वाले राजस्थान स्टेट एक्सपोर्ट अवार्ड से राज्य के कितने निर्यातकों को सम्मानित किया जाएगा? आंसर है कितने निर्यातकों को सम्मानित किया गया? आंसर है चौदह निर्यातकों को सम्मानित किया गया। जोधपुर में आयोजित होने, आयोजित हुआ था राजस्थान स्टेट एक्सपो अवार्ड। राज्य के चौदह निर्यातकों को इसमें सम्मानित किया गया। इसका आयोजन 20 से 22 मार्च दो दिन तक हुआ था, 20 से 22 मार्च तक हुआ था। इसमें इसका आयोजन राजकीय द्वारा किया गया। समारोह में निर्यातकों में चौदह व्यक्तियों को अवार्ड दिया गया। इसका आयोजन किसके द्वारा किया गया? राजकीय द्वारा किया गया। आपसे पूछेगा कि इसका इसका आयोजन किसके द्वारा किया गया, तो आंसर होगा राजसिकों के द्वारा इसका आयोजन किया गया। प्रश्न ये पूछ सकता है कि चौदह निर्यातकों को सम्मानित किया तो इस समारोह का आयोजन किसने किया, तो आंसर होगा राजसिको। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। सेम अगले प्रश्न सी एम आई आई के आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष 2022 के दौरान राजस्थान भारत में निवेश के लिए आकर्षित करने में किस स्थान पर रहा? दूसरे स्थान पर रहा। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये प्रश्न आ सकता है किसी भी परीक्षा में कि राजस्थान वित्त वर्ष 2022 राजस्थान भारत में निवेश के लिए आकर्षित करने में किस स्थान पर रहा, या निवेशों को अपनी ओर आकर्षित करने में किस स्थान पर रहा, तो आंसर होगा दूसरे स्थान पर। मतलब कि यहाँ पर इन्वेस्ट करने वाले लोगों को अपनी ओर आकर्षित करने में प्रदेश दूसरे स्थान पर रहा। राजस्थान ने वित्त वर्ष 2022 में 2.7 ट्रिलियन के लिए निवेश को आकर्षित किया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हरिप्रकाश राठी जोधपुर को हाल ही में कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया? कालीचरण मिश्रा साहित्य भूषण 2023 का अवार्ड। प्रश्न ऐसे भी पूछ सकता है कि कालीचरण मिश्रा साहित्य भूषण सम्मान 2023 किसे दिया गया, तो आंसर होगा हरिप्रकाश राठी जोधपुर को यह अवार्ड दिया गया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। राजस्थान सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन कब किया जाएगा, कब किया गया, तो आंसर होगा 20 से 30 मार्च 2023 को। राजस्थान सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन कब किया गया? आंसर होगा 20 से 30 मार्च 2020 से 30 मार्च 2023। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि कालीचरण मिश्रा साहित्य भूषण सम्मान किसे दिया गया? आंसर होगा हरि हरिप्रकाश राठी जोधपुर को दिया गया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। राजस्थान के युवाओं का सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र में कौशल बढ़ाने हेतु आईटीडी 2023 का आयोजन कहाँ कहाँ होगा? आंसर है, कहाँ किया गया? आंसर है जयपुर। राजस्थान के युवाओं का सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र में कौशल बढ़ाने हेतु आईटीडी 2023 का आयोजन कहाँ होगा? आंसर है Jaipur. Rajasthan college commerce college Jawahar Kala परिसर में 19 से 21 मार्च तक इसका आयोजन किया गया। इसमें क्या है कि ये बात इंपॉर्टेंट है, यहाँ से देखने वाली बात है कि राजस्थान के युवाओं का सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र में कौशल बढ़ाने हेतु आईटीडी IT day 2023 का आयोजन कहाँ होगा? आंसर है जयपुर में होगा। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किसानों की सुविधा के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया? आंसर होगा राज किसान ऐप मुख्यमंत्री ने रोज लॉन्च किया। राजस्थान मिलिट्री कॉन्क्लेव में मुख्यमंत्री ने ऐप लॉन्च किया। इसमें कृषि संबंधित जानकारी मिलेगी। इस कॉन्क्लेव में आठ जिलों के किसानों, आठ ज़िले के नौ किसानों को सम्मानित भी किया। मुख्यमंत्री ने किसानों की सुविधा के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया? तो आंसर होगा राज किसान ऐप लॉन्च किया। कौन सा ऐप लॉन्च किया? राज किसान ऐप लॉन्च किया। मुख्यमंत्री ने कोई ऐप लॉन्च किया है तो अपने आप इंपॉर्टेंट पर्सन बन जाता है, एग्जामिनर पूछ सकता है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। दिया कुमारी ने बहरीन में एक सौ छियालीसवीं अंतर अंतर संसदीय संघ की असेंबली मीटिंग में भाग लिया। ये कहाँ से सांसद है? राजसमंद से दिया कुमारी कहाँ की सांसद है? तो आंसर पूछे तो आपका आंसर होगा राजसमंद ने। इन्होंने क्या किया है? ये एक सौ छियालीस बहरीन में आयोजित हुई एक सौ छियालीसवीं अंतर संसदीय संघ की असेंबली मीटिंग में भाग लिया। दिया कुमारी आईपीयू व एनटीसी की सदस्य हैं। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में राज्य के किस रेलवे स्टेशन को इंटराइट स्टेशन का सर्टिफिकेट दिया गया? तो अलवर व अजमेर को दिया गया है। हाल ही में राज्य के किस रेलवे स्टेशन को इंटराइट स्टेशन का सर्टिफिकेट दिया गया? आंसर होगा अलवर व अजमेर को दिया गया है। F F double S I F C I व नेशनल पॉलिसी ने मिलकर इंटराइट मुहिम चलाई है। राजस्थान का पहला इंटराइट रेलवे स्टेशन जयपुर को दिया गया। ये ध्यान रखना, किसको दिया गया अभी मौके पर इंटराइट स्टेशन अलवर व अजमेर को दिया गया है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में जारी रिपोर्ट वैश्विक वायु गुणवत्ता सूचकांक 2022 में राज्य का कौन सा शहर विश्व में सबसे ज्यादा प्रदूषित शहरों में तीसरे स्थान पर है? इंपॉर्टेंट है। विश्व में तीसरे स्थान पर है प्रदूषित में भिवाड़ी। 2022 के आंकड़ों के अनुसार भिवाड़ी तीसरे स्थान पर था। दुनिया के सबसे प्रदूषित सौ शहरों में पैंसठ शहर भारत के हैं। इनमें पूछे भी सौ शहरों में कितने शहर भारत के हैं, तो भारत के पैंसठ शहर हैं और भिवाड़ी तीसरे स्थान पर है। भिवाड़ी कौन से स्थान पर है? तीसरे स्थान पर भिवाड़ी है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में भारत व सिंगापुर का संयुक्त सैन्य अभ्यास बोल्ड कुरुक्षेत्र कहाँ आयोजित किया गया? इंपॉर्टेंट लगा लो इसको, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, किसी ना किसी परीक्षा में आपको देखने को जरूर मिलेगा। भारत व सिंगापुर का संयुक्त सैन्य अभ्यास क्या नाम है ये भी पूछ सकता है। बोल्ड कुरुक्षेत्र कहाँ आयोजित किया गया? जोधपुर में आयोजित किया गया। इसकी शुरुआत 2005 में हुई थी। यह कौन से क्रम का है? तेरहवें क्रम का युद्ध अभ्यास है।
ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ये पूछेगा भारत व सिंगापुर का संयुक्त सैन्य अभ्यास वर्ल्ड कुरुक्षेत्र कहाँ हुआ? तो जोधपुर में आयोजित हुआ। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं, हाल ही में डॉक्टर नीलम गोयल को कौन सा पुरस्कार दिया गया? राष्ट्रीय महिला उत्कृष्टता सम्मान दिया गया है। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्हें महिला सशक्तिकरण से संबंधित है, सशक्त नारी से संबंधित है। इन्होंने महिला सशक्तिकरण के लिए कार्य किया है। डॉक्टर नीलम गोयल राष्ट्रीय महिला उत्कृष्टता सम्मान है दिया गया है। सशक्त नारी सशक्त भारत अभियान के तहत नई दिल्ली में यह सम्मान इनको दिया गया है। राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। वर्तमान अध्यक्ष इसकी रेखा शर्मा है। ये इससे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट थे जो हमने देखे हैं। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। अगला प्रश्न है, राजस्थान विधानसभा में किन विधायकों को श्रेष्ठ विधायक 2022 चुना गया है? ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है क्योंकि 2022 के लिए ये प्रश्न है कि राजस्थान विधानसभा में किन विधायकों को सर्वश्रेष्ठ विधायक 2022 चुना गया? आंसर होगा अनिता बंदेल, अमीन खान। राजस्थान विधानसभा में स्पीकर सीपी जोशी जी की अध्यक्षता में बाड़मेर के शिव से कांग्रेस विधायक अमीन खान व अजमेर दक्षिण से भाजपा विधायक अनिता बंदेल को चुना गया। बाड़मेर के शिव से कांग्रेस विधायक हैं अमीन खान, तो ये किसके, ये अमीन खान तो कांग्रेस के हैं, कांग्रेस के विधायक हैं और अनिता बंदेल ये भाजपा के विधायक हैं। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। आंगनबाड़ी केंद्रों के कवरेज से छोटे बच्चों के स्वास्थ्य परीक्षण के लिए किस जिला प्रशासन द्वारा सुपोषित बचपन अभियान चलाया जा रहा है? तो आंसर होगा धौलपुर। आंसर क्या होगा? धौलपुर। आंगनबाड़ी केंद्रों के कवरेज से छोटे बच्चों के स्वास्थ्य परीक्षण के लिए किस जिला प्रशासन द्वारा सुपोषित बचपन अभियान चलाया जा रहा है? आंसर होगा धौलपुर। धौलपुर जिला कलेक्टर अमित अग्रवाल द्वारा सुपोषित बचपन अभियान शुरू किया गया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं कि राजस्थान वन विभाग द्वारा प्रशासनिक प्रतिवेदन 2022-23 के अनुसार कुल अभिलेखित वन क्षेत्र कितना है? इसका आंसर है बत्तीस आठ सौ उनहत्तर पॉइंट उनहत्तर वर्ग किमी, बत्तीस हजार आठ सौ उनहत्तर पॉइंट उनहत्तर वर्ग किमी। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि राजस्थान वन विभाग द्वारा जारी प्रशासनिक प्रतिवेदन 2022-23 के अनुसार अगर आपको पूछेगा अभिलेखित वन क्षेत्र कितना है तो आपका आंसर होगा बत्तीस हजार आठ सौ उनहत्तर पॉइंट उनहत्तर वर्ग किमी। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं।
हाल ही में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने प्रदेश में कितने नए जिलों के गठन की घोषणा की है? वो आपको पता है, उन्नीस जिलों की। अब कुल संख्या पचास होगी और तीन नए संभाग बनेंगे। अब कुल संभाग दस हो जाएंगे। ये आपको पता ही है कि ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, प्रश्न पूछा जा सकता है कि मुख्यमंत्री ने कितने जिलों की घोषणा की, उन्नीस कुल कितने हो जाएंगे, पचास और तीन नए संभाग भी बनाने की घोषणा की है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना की अवधि बढ़ाकर कितनी कर दी? मार्च 2024। कितनी कर दी? मार्च 2024। इसमें आयु की सीमा को 40 वर्ष से बढ़ाकर 60 वर्ष करने तथा इस योजना की अवधि को इकतीस मार्च 2024 तक बढ़ाने की घोषणा की गई है। ये पूछ सकता है इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना है, इसकी अवधि को कब तक बढ़ा दिया? आंसर होगा मार्च 2024 तक। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। Rajasthan के किस विभाग को best promoting fairs and festival व प्रमोटिंग टूरिज्म अवार्ड से सम्मानित किया गया? आंसर होगा पर्यटन विभाग। राजस्थान पर्यटन विभाग का गठन उन्नीस सौ छप्पन को हुआ था। Rajasthan के किस विभाग को best promoting fairs and festival and promoting tourism award से सम्मानित किया गया? ये प्रश्न यहाँ से ऐसे पूछेगा कि Rajasthan के किस विभाग को best promoting best fairs and festival व प्रमोटिंग टूरिज्म अवार्ड से सम्मानित किया? आंसर होगा पर्यटन विभाग। राजस्थान पर्यटन विभाग का गठन उन्नीस सौ छप्पन को हुआ। Rajasthan में पर्यटन विभाग विकास के लिए आरटीडीसी की स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ उन्यासी को की गई थी। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। Rajasthan में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत अल्पसंख्यक भाषा दक्षता एवं संप्रेक्षण कौशल विकास योजना का शुभारंभ 20 मार्च को किसके द्वारा किया गया? सलेम मोहम्मद, सालेह मोहम्मद के द्वारा किया गया। रा-, राजस्थान सरकार में मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक भाषा दक्षता एवं संप्रेक्षण कौशल विकास योजना का शुभारंभ 20 मार्च 2000 को किसके द्वारा किया गया? आंसर होगा सालेह मोहम्मद के द्वारा किया गया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। राणा प्रताप सागर का मॉडल बनाने वाले जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये प्रश्न पूछा जा सकता है, तो आंसर होगा दुलाराम पंवार। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। मुख्यमंत्री ने किस तीर्थ स्थल के विकास प्राधिकरण के गठन की घोषणा की है? मुख्यमंत्री ने किस तीर्थ स्थल के विकास प्राधिकरण के गठन की घोषणा की है? मुख्यमंत्री ने किस तीर्थ स्थल के विकास प्राधिकरण के गठन की घोषणा की है? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि मुख्यमंत्री ने इसकी घोषणा की है। तीर्थराज पुष्कर अजमेर के लिए 500 करोड़ के बजट से पुष्कर में चहुमुखी विकास है किए जाएंगे। इसका बजट भी आपको अगर पूछे तो आपको याद रखना है कि क्या है, 500 करोड़ इसका बजट है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं।
बाड़मेर जिले में थार महोत्सव 2023 के दौरान थार सुंदरी का खिताब किसने जीता? कोमल सिद्ध। बीकानेर रहने वाली कोमल सिद्ध ने थार सुंदरी का खिताब जीता। यह बीकानेर शिक्षा विभाग में जूनियर असिस्टेंट हैं। थार महोत्सव का आयोजन 18 से 22 मार्च 2023 तक किया गया था। थार सुंदरी बनी कोमल ने कोमल ने तीन माह में तीन खिताब जीते हैं। ये आपसे पूछेगा कि थार सुंदरी का खिताब किसने जीता? कोमल सिद्ध ने जीता। ये बीकानेर की रहने वाली है। आपको इतना याद करना है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। इसी साल बीकानेर में जनवरी में आयोजित मिस वरुण और इसके बाद फरवरी जैसलमेर में मिस मुरन का खिताब हासिल किया था इन्होंने। इसी साल बीकानेर में जनवरी में आयोजित मिस मरवण व उसके बाद फरवरी में आयोजित जैसलमेर में मिस मूमल का खिताब भी कोमल सिद्ध ने जीता था। इसलिए इन्होंने अभी तक तीन माह में तीन महत्वपूर्ण खिताब अपने नाम कर लिए हैं। इसलिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन है। किसी ना किसी परीक्षा में आपको छपा हुआ मिलेगा। बढ़िया से इस प्रश्न को तैयार कीजिएगा कि थार महोत्सव 2023 के दौरान थार सुंदरी का खिताब किसने जीता? आंसर होगा कोमल सिद्ध ने। इन्होंने जैसलमेर में मिस मुमल का खिताब भी जीता था और बीकानेर में जनवरी में आयोजित मिस मरवण का भी खिताब जीता था। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में मुख्यमंत्री ने नए एर्गो फ़ूड पार्क खोलने की अनुमति कहाँ दी है? जैसलमेर व पाली में दी है। इसकी घोषणा बजट 2023-24 में मुख्यमंत्री ने की थी। क्या प्रश्न है कि हाल ही में मुख्यमंत्री ने दो नए एग्रो फ़ूड पार्क खोलने की अनुमति दी है जैसलमेर व पाली में। बजट 2023 में इसकी घोषणा हुई। वर्तमान में चार एग्रो फ़ूड पार्क हैं। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में कला पुरोधा सम्मान किस अकादमी द्वारा दिए जाने की घोषणा की गई? राजस्थान संगीत अकादमी जोधपुर के द्वारा इसकी घोषणा की गई। हाल ही में कला पुरोधा सम्मान किस अका, किस अकादमी द्वारा दिए जाने की घोषणा की गई? राजस्थान संगीत अकादमी जोधपुर के द्वारा की गई। अब इस पर चर्चा करते हैं राजस्थान संगीत अकादमी पर। इसकी स्थापना 16 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी। इसके अध्यक्ष बिन, बिनाका बालू हैं। कला पुरोधा सम्मान में पिछहत्तर वर्ष से अधिक आयु के कलाकारों को दिया जाएगा। इक्यावन पुरस्कार दिए जाते हैं। इसमें महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको किसी न किसी परीक्षा में ज़रूर देखने को मिलेंगे। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। पूरी उड़ीसा में आयोजित एक भारत श्रेष्ठ भारत शूटिंग वॉल चैंपियनशिप अंडर 25 पूरी उड़ीसा में आयोजित एक भारत श्रेष्ठ भारत शूटिंग वॉल चैंपियनशिप अंडर 25 में राजस्थान की किस महिला ने पूरी उड़ीसा में एक बार श्रेष्ठ भारत शूटिंग वाली चैंपियनशिप में Rajasthan की महिलाओं ने कौन सा पदक जीता? तो आंसर होगा स्वर्ण पदक जीता है। इसका इसलिए ये महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाता है कि गोल्ड मेडल जीता है और गोल्ड मेडल अगर जीती जाती है कोई राष्ट्र स्तर पर या प्रदेश स्तर पर तो वो प्रश्न इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस प्रश्न से ये पूछेगा कि पूरी उड़ीसा में आयोजित एक बार श्रेष्ठ भारत शूटिंग वॉल चैंपियनशिप अंडर 25 में Rajasthan की महिलाओं ने कौन सा पदक जीता? तो स्वर्ण पदक जीता। इसकी इस Rajasthan की पुरुष टीम ने इसमें रजत पदक जीता था। एक बार श्रेष्ठ भारत योजना है, इसकी शुरुआत इकतीस अक्टूबर 2015 को हुई थी। ये भी महत्वपूर्ण है, एक बार श्रेष्ठ भारत योजना की शुरुआत कब हुई? इकतीस अक्टूबर 2015 को हुई थी। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में खनिज दिवस की हाल ही में खनिज दिवस की पिचहत्तरवीं वर्षगांठ पर हिंदुस्तान जिंक की कितनी खदानों को खन, खनन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा प्रतिष्ठित फाइव स्टार रेटिंग पुरस्कार से सम्मानित किया गया। चार खदानों को फाइव स्टार रेटिंग के साथ सम्मानित किया गया है कि हाल ही में खनिज दिवस की पिचहत्तरवीं वर्षगांठ पर हिंदुस्तान जिंक की कितनी खदानों को खनन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा प्रतिष्ठित फाइव स्टार रेटिंग पुरस्कार से सम्मानित किया गया। चार खदानों को सम्मानित किया गया। केंद्रीय संसदीय कार्य कोयला और खान मंत्री प्रहलाद जोशी ने नेशनल फायर सेंटर नागपुर में खदान और खनिजों पर सत्तरवें अंतर्राष्ट्रीय कॉन्क्लेव में सम्मानित किया। Zawar group of mines Udaipur, Rajpur Dariba Rajsamand, Kayad Bhilwara, Sidsar Khurd Rajsamand को फाइव स्टार रेटिंग मिली है। इन चार खदानों का भी हमने आपको पूर्ण विवरण दे दिया है कि कौन कौन सी खदान है। अगले प्रश्न पर बात करते हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने गांधी स्मृति उद्यान का लोकार्पण किस जिले में किया? तो आंसर होगा अजमेर में। सीधा प्रश्न पूछेगा कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने गांधी स्मृति उद्यान का लोकार्पण कहाँ किया? तो आपका आंसर होगा अजमेर में किया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। प्रशासनिक सेवा परीक्षाओं की तैयारी हेतु किस विभाग द्वारा मिशन सितारे अभियान चलाया जा रहा है? बीकानेर संभाग द्वारा। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, किसी ना किसी परीक्षा में आपको जरूर देखने को मिलेगा। क्या है कि प्रशासनिक सेवा परीक्षाओं की तैयारी हेतु किस विभाग द्वारा मिशन सितारे अभियान चलाया जा रहा है? आंसर है बीकानेर संभाग द्वारा ये चलाया जा रहा है। संभागीय आयुक्त डॉक्टर नीरज के पवन से पवन ने पहल शुरू की है। संभाग के पचास युवाओं को इसमें मौका दिया जाएगा। क्या प्रश्न हो गया, ध्यान से सुनिए। प्रशासनिक सेवा परीक्षा की तैयारी हेतु किस संभाग द्वारा मिशन सितारे अभियान चलाया जा रहा है? तो बीकानेर संभाग इसका आंसर होगा। इसकी पहल किसने की है? संभागीय आयुक्त कौन है? डॉक्टर नीरज ने। इन्होंने पहल की है। इसमें पचास युवाओं को मौका दिया जाएगा।
अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। 20 से 22 मार्च 2023 को राजस्थान इंटरनेशनल एक्सपो कहाँ हुआ? तो आंसर होगा बोरनाडा, जोधपुर में हुआ। लिख लो, किसी ना किसी परीक्षा में जरूर देखने को मिलेगा ये प्रश्न, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। 20 से 22 मार्च 2023 को राजस्थान इंटरनेशनल एक्सपो का आयोजन कहाँ हुआ? आपका आंसर होगा बोरानाडा, जोधपुर। इस दौरान मुख्यमंत्री ने 21 निर्यातकों को 2021 निर्यातक पुरस्कार दिए। इसमें दो देश के विदेशी राजदूतों ने भाग लिया, मंगोलिया और यूएई के। अब प्रतिवर्ष राजस्थान इंटरनेशनल एक्सपो कहाँ आयोजित होगा? जोधपुर में होगा। इसमें यह पूछ लेगा कि इसमें दो देशों के विदेशी राजदूतों ने भाग लिया, वो कौन से कौन से देश थे? एक तो हो गया मंगोलिया, दूसरा होगा यूएई। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। भारत अफ्रीका सैन्य अभ्यास एफी इंडेक्स 2023, एक ही बीच में मिसप्रिंटिंग हो गया कोई। राजस्थान दुग्ध उत्पादन में देश में प्रथम स्थान पर है। यह लगभग देश का कितने प्रतिशत उत्पादित करता है? पंद्रह प्रतिशत पंद्रह प्रतिशत इसको उत्पादित करता है। वर्ष 2022-23 में प्रचलित मूल्यों पर पशुधन का सकल मूल्यवर्धन एक पॉइंट छिहत्तर करोड़ अनुमानित है। राज्य सरकार द्वारा डॉक्टर सविता बेन अंबेडकर योजना के तहत अंतर्जातीय विवाह प्रोत्साहन राशि को बढ़ाकर कितना कर दिया? इसका आंसर होगा दस लाख है कर दिया। ये प्रश्न आपको देखने को मिलेगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, किसी भी परीक्षा में देखा जा सकता है कि राज्य सरकार द्वारा डॉक्टर सविता बेन अंबेडकर योजना के तहत अंतर्जातीय विवाह प्रोत्साहन राशि को बढ़ाकर कितना कर दिया? आंसर हो जाएगा दस लाख। सामाजिक न्याय व अधिकारिता विभाग ने इसकी शुरुआत एक से आठ एक आठ दो हजार सत्रह को की थी। बजट 2023 में इसकी राशि 10 लाख थी, अब इसको दो हजार तेईस में 10 लाख कर दिए, इसकी राशि को बढ़ाकर कितना कर दिया है? 10 लाख कर दिया है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। राष्ट्रीय छह टीबी उन्मूलन कार्यक्रम के तहत राज्य के किस जिले ने टीबी मुक्त ग्राम पंचायत के तहत राज्य स्तर पर दूसरा स्थान हासिल किया? तो आंसर होगा झुंझुनू। प्रश्न क्या है कि राष्ट्रीय छह टीबी उन्मूलन कार्यक्रम के तहत राज्य के किस जिले ने टीबी मुक्त ग्राम पंचायत के तहत राज्य स्तर पर दूसरा स्थान हासिल किया? आंसर होगा झुंझुनू। प्रथम स्थान पर कौन बना हुआ है? सीकर बना हुआ है। ये हमने पहले भी डिस्कस डिस्कस किया था। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। राज्य स्तरीय पशुपालन पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? सुरेंद्र रवाना। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आपको कहीं भी किसी भी परीक्षा में देखने को मिल सकता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। सुरेंद्र रवाना को यह सम्मान राज्य स्तरीय सम्मान स्वामी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, लालचंद कटारिया ने, लालचंद कटारिया कृषि मंत्री ने प्रमाण पत्र व पचास हजार राशि का चेक दिया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। केंद्रीय कृषि मंत्री, केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने Rajasthan में न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी पर किन दो फसलों को खरीदने का आदेश दिया है? लिख लो, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है। एमएसपी पर किन सरसों व चना। न्यूनतम समर्थन मूल्य का प्रस्ताव कृषि लागत एवं मूल्य आयोग करता है। न्यूनतम समर्थन मूल्य का प्रस्ताव कौन लाता है? कृषि पारित करता है। इसका आंसर होगा कृषि लागत एवं मूल्य आयोग करता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में की गई थी। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। Rajasthan के किस जिले में पंद्रहवीं all India railway handball championship 2023 का आयोजन किया गया? आंसर होगा जयपुर में किया गया। कब किया गया? 25 से 28 मार्च तक इसका आयोजन किया गया। Rajasthan के किस किस जिले में पंद्रहवीं all India railway handball championship 2023 का आयोजन किया गया? तो आंसर होगा जयपुर में किया गया। इसका आयोजन 25 से 28 मार्च तक के पीसीए स्टेडियम गणपति नगर जयपुर में किया गया। उत्तर पश्चिमी रेलवे के खेलकूद संघ द्वारा इसका आयोजन किया गया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। टीबी उन्मूलन कार्य में बेहतर कार्य के लिए sub national certification of TB elimination award 2022 category में प्रदेश की किन जिलों को पुरस्कार किया गया? आठ जिलों को यह पुरस्कार दिया गया। टीबी उन्मूलन कार्यक्रम में बेहतर कार्य के लिए sub national certification of TB elimination award 2022 category में प्रदेश के कितने जिलों को यह पुरस्कार दिया गया? तो आठ जिलों को यह पुरस्कार दिया गया। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट हो गया कि कितने जिलों को दिया गया? तो आठ जिलों को यह पुरस्कार दिया गया। विश्व क्षय रोग दिवस पर वाराणसी में वाराणसी में आयोजित one world TB summit mission निदेशक एनएचएम श्री सुधीर कुमार शर्मा ने यह पुरस्कार प्रदान किए। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में राज्य के मुख्यमंत्री ने हीरालाल शास्त्री व उनकी पत्नी रमा शास्त्री के नाम पर किन सड़कों का नामकरण किया? तो जयपुर शहर जोबनेर जयपुर निवाई टोंक। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा दिनांक 24 मार्च 2023 को सड़क नामकरण वनस्थली विद्यापीठ में शुभारंभ हुआ। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। राजस्थान साहित्य अकादमी वर्ष 2022-23 का मीरा पुरस्कार किसे दिया गया? रति सक्सेना को दिया गया। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, किसी भी परीक्षा में आपको देखने को मिलेगा। आगामी जो भी परीक्षा होगी R S S I junior accountant सकना की राजस्थान साहित्य अकादमी द्वारा वर्ष 2022-23 का मीरा पुरस्कार किसे दिया गया? आंसर होगा रति सक्सेना को यह अवार्ड दिया गया। राजस्थान साहित्य अकादमी की स्थापना 28 जनवरी उन्नीस सौ उनसठ को हुई। इसके अध्यक्ष दुदलाराम सारण है। इन्होंने अपना सर्वोच्च मीरा सम्मान दो हज़ार बाईस तेईस रति सक्सेना को उनकी कीर्ति और दे रखी है यहाँ पर हँसी एक प्रार्थना के लिए दिया गया। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर घुमा के भी प्रश्न पूछेगा, इनकी कृति पूछेगा तो हँसी एक प्रार्थना के लिए इनको दिया गया था। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। केंद्रीय वन तथा पर्यावरण मंत्रालय द्वारा राज्य के किस टाइगर रिजर्व को रिजर्व में एक एक बागिन छोड़ी जाएगी? Mukundra hills tiger reserve Kota, Sariska tiger reserve Alwar. ये महत्वपूर्ण है कि केंद्रीय वन तथा पर्यावरण मंत्रालय द्वारा राज्य के किस टाइगर रिजर्व में एक एक बागिन को छोड़ा जाएगा? आंसर होगा Mukundra hills tiger reserve Kota and Sariska tiger reserve Alwar. अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। सुंदरकांति जोशी महिला क्रिकेट पुरस्कार 2022-23 किसे दिया गया? सीनियर वर्ग में तो दिया गया है, याद रख लेना। सुमन मीणा को जूनियर वर्ग में, सीधी शर्मा व सब जूनियर वर्ग में परल बाणावत को यह पुरस्कार दिया गया। यह पुरस्कार राधा निवास क्रिकेट क्लब की ओर से दिया जाता है। सुंदरकांति जोशी पुरस्कार इंपॉर्टेंट है। पिछली भर्ती सीआईटी में इनसे संबंधित प्रश्न पूछा गया तो यह आगामी परीक्षा में भी प्रश्न पूछा जा सकता है। राजस्थान साहित्य अकादमी द्वारा अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं और ये मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, ये दोनों आपको कहीं ना कहीं जरूर देखने को मिलेंगे। ये प्रश्न सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको देखने को मिलेगा। राजस्थान साहित्य अकादमी द्वारा जनार्दन राय नागर सम्मान 2023 किसे दिया गया? आंसर होगा डॉक्टर चंद्र प्रकाश दवेल। ये इस पुरस्कार के तहत चंद्र प्रकाश दवेल को एक लाख रुपए दिए गए। इनका संबंध अजमेर जिले से है। इनका संबंध भी पूछ ले तो आपको बता कहाँ पता होना चाहिए। इनका डॉक्टर चंद्र प्रकाश दवेल है, इनका संबंध किससे है? अजमेर जिले से है। ये प्रश्न आपको संभावित देखने को मिलेगा, पक्का प्रश्न आने वाला प्रश्न है। इसको बढ़िया तरीके से तैयार करके जाइएगा कि ये प्रश्न आपका गलत नहीं हो। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में Rajasthan में साहित्य, हाल ही में Rajasthan में शांति और अहिंसा विभाग का दो दिवसीय राष्ट्र राष्ट्र स्तरीय खादी एवं ग्रामोद्योग सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? आंसर होगा बीकानेर में आयोजित हुआ। 26 से 27 मार्च को बीकानेर के डागा पैलेस में आयोजित किया गया। मुख्य अतिथि आपदा प्रबंधन सहायता विभाग मंत्री गोविंद राम मेघवाल थे। अब इस प्रश्न में थोड़ी बात कर लेते हैं कि हाल ही में Rajasthan में शांति और अहिंसा विभाग का दो दिवसीय राष्ट्र राष्ट्रीय स्तरीय खादी एवं ग्रामोद्योग सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो इसका आंसर होगा बीकानेर में आयोजित हुआ। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में अमित शाह ने राज्य के वीर शहीद हवलदार दीपचंद वर्मा को मरणोपरांत पुलिस वीरता पदक दिया। इनका संबंध किससे है? लगा लो, मोस्ट इंपोर्टेंट। हाल ही में अमित शाह ने राज्य के वीर शहीद हवलदार दीपचंद वर्मा को मरणोपरांत पुलिस वीरता पदक दिया। इनका संबंध किस जिले से है? इसका आंसर होगा सीकर से।
किससे है? सीकर से है। किसने दिया मरणोपरांत? अमित शाह ने दिया है वीर शहीद हवलदार दीपचंद वर्मा को। यह सम्मान उनकी वीरांगना सरोज देवी को छत्तीसगढ़ में आयोजित सीआरपीएफ की चौरासीवीं परेड में दिया गया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। राजस्थान संस्कृत अकादमी द्वारा अखिल भारतीय माघ पुरस्कार किसे देने की घोषणा की? किसे देने की घोषणा की? डॉक्टर प्रमोद कुमार शर्मा को। क्या प्रश्न है कि राजस्थान संस्कृत अकादमी द्वारा अखिल भारतीय माघ पुरस्कार किसे देने की घोषणा की? डॉक्टर प्रमोद कुमार शर्मा को। राजस्थान साहित्य कुंभ का आयोजन 25 से 27 मार्च 2023 को जवाना बाग जोधपुर में हुआ। उद्घाटन बीडी कल्ला ने किया। कुमार विश्वास यहाँ आए। अभी अंबिका दत्त व्यास अवार्ड बनवारी लाल गौड़ को दिया गया। इसके साथ एक अंबिका दत्त व्यास अवार्ड था, वह किसे दिया गया? बनवारी लाल गौड़ को दिया गया। ये प्रश्न थोड़ा ध्यान करने वाला है कि इसके साथ में भी, इसके साथ ये राजस्थान सरकार द्वारा अखिल भारतीय माघ पुरस्कार है, वो तो दिया गया था डॉक्टर प्रमोद कुमार शर्मा को। कुमार इसके साथ अंबिका दत्त व्यास अवार्ड किसे दिया गया? बनवारी लाल गौड़ को दिया गया। आगे चर्चा करते हैं। राजस्थान सीनियर वुशु टीम ने जालंधर में 24 मार्च को संपन्न छठे फेडरेशन कप में कितने पदक जीतकर पहली बार ओवरऑल चैंपियनशिप का खिताब अपने नाम किया? आंसर होगा 26 पदक जीतकर। टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए 6 गोल्ड, 9 रजत व 11 कांस्य पदक जीतकर खिताब अपने नाम किया। राजस्थान सीनियर वुशु टीम ने जालंधर में 24 मार्च को संपन्न छठे फेडरेशन कप में कितने पदक जीतकर पहली बार ओवरऑल चैंपियनशिप का खिताब अपने नाम किया? आंसर होगा 26 पदक। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। SKOCH state of governance report 2022 में राज्य को राष्ट्रीय स्तर पर कौन सा स्थान मिला? तीसरा स्थान मिला। राजस्थान राष्ट्रीय स्तर पर पंद्रहवें स्थान पर है। राज्य ने बीसवें श्रेणी में पुरस्कार जीते, आठ स्वर्ण व बारह silver. SKOCH state of governance report 2000 में राज्य को राष्ट्रीय स्तर पर कौन सा स्थान मिला है? तो इसका आंसर होगा आठवां स्थान मिला है। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। दिल्ली सरकार के दिल्ली बाल संरक्षण आयोग ने किसे चिल्ड्रन चैंपियंस अवार्ड 2023 से नवाजा? ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आने लायक प्रश्न है। क्या प्रश्न है कि दिल्ली सरकार के दिल्ली बाल संरक्षण आयोग ने दिल्ली सरकार के दिल्ली बाल संरक्षण आयोग ने किसे चिल्ड्रन चैंपियनशिप अवार्ड 2023 से नवाजा? डॉक्टर कीर्ति भारती। इनको एक नया यह जोधपुर जिले की है, है इन्हें बाल विवाह क्षेत्र में कार्य किया, इसलिए यह इनको अवार्ड दिया गया। दिल्ली सरकार के दिल्ली बाल संरक्षण आयोग ने किसे चिल्ड्रन चैंपियंस अवार्ड 2023 से नवाजा? तो आंसर होगा डॉक्टर कीर्ति भारती। ये कहाँ की है? जोधपुर जिले की रहने वाली है। ये बाल विवाह के क्षेत्र, बाल विवाह को रोकने के क्षेत्र में कार्य कर रही है, इसलिए इनको यह अवार्ड दिया गया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। राजीविका द्वारा सौर ऊर्जा से संचालित राज्य की पहली सैनिटरी नैपकिन बनाने की मशीन कहाँ स्थापित की, की गई है? बिछावाड़ा डूंगरपुर में इसका स्थापित किया गया है। यह प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। मशीन के संचालन के लिए 5.5 किलोवाट का सोलर पैनल सिस्टम में लगाया गया है। प्रश्न क्या है? राजीविका द्वारा सौर ऊर्जा से संचालित राज्य की पहली सैनिटरी नैपकिन बनाने की मशीन कहाँ स्थापित की गई है? आंसर होगा बिछीवाड़ा डूंगरपुर। मशीन के संचालन के लिए 5.5 किलोवाट का सोलर पैनल सिस्टम में लगाया गया है। इसमें सैनिटरी पैड के उत्पादन से लेकर भंडारण स्वयं सहायता समूह की ओर से तीस से ज्यादा महिला सदस्यों द्वारा किया जाता है। आंसर होगा बिछवाड़ा डूंगरपुर। याद रखना कि राजीविका द्वारा सौर ऊर्जा से संचालित राज्य की पहली सैनिटरी नैपकिन बनाने की मशीन कहाँ स्थापित की गई है? बिछीवाड़ा डूंगरपुर। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। केंद्रीय पशुपालन विभाग की ओर से जारी वार्षिक रिपोर्ट बुनियादी पशुपालन संख्या की 2022 के अनुसार दुग्ध और ऊन उत्पादन में कौन सा स्थान रहा? तो पहला स्थान है प्राप्त किया। देश में कुल दुग्ध का 15.5 प्रतिशत व उनके पैंतालीस पॉइंट इक्यानवे प्रतिशत के साथ प्रथम स्थान पर है। केंद्रीय पशुपालन विभाग की ओर से जारी वार्षिक रिपोर्ट स्थान में राज्य ने पहला स्थान हासिल किया। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किस जिले में पिंपल खूट हाई लेवल कैनाल बनाने की वित्तीय मंजूरी दी? लिख लो, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किस जिले में पिंपल खूंट हाई लेवल कैनाल बनाने की वित्तीय मंजूरी दी? आंसर होगा प्रतापगढ़ में। मुख्यमंत्री गहलोत ने इसके लिए 200 करोड़ रुपए के वित्तीय प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इसमें 5000 हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई सुविधा उपलब्ध रहेगी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एक बार दोबारा सुन लीजिए। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किस जिले में पिंपल खूंट हाई लेवल कैनाल बनाने के वित्तीय प्रस्ताव को मंजूरी दी? आंसर होगा प्रतापगढ़। मुख्यमंत्री ने गहलोत इसके लिए 2000 करोड़ रुपए के वित्तीय प्रस्ताव को मंजूरी दी है। अगले प्रश्न पर बात करते हैं। पैंतालीसवीं जूनियर बालक राष्ट्रीय हैंडबॉल टूर्नामेंट का आयोजन किस जिले में हो रहा है?
किस जिले में किया गया? आंसर है बांसवाड़ा। पैंतालीसवीं जूनियर बालक राष्ट्रीय हैंडबॉल टूर्नामेंट का आयोजन किस जिले में किया गया? आंसर होगा बांसवाड़ा में। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न इसलिए बन रहा है कि इक्कीस साल बाद इसका आयोजन हो रहा है। 2002 में भीलवाड़ा में इसका आयोजन हुआ था, इसलिए ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आने लायक प्रश्न है, इसको याद कर लीजिएगा। क्या है प्रश्न दोबारा सुन लीजिए। पैंतालीसवीं जूनियर बालक राष्ट्रीय हैंडबॉल टूर्नामेंट का आयोजन किस जिले में हो रहा है? तो आंसर होगा बांसवाड़ा में हो रहा है। इसका आयोजन 21 साल बाद हो रहा है। 2002 में भीलवाड़ा में इसका आयोजन हुआ था। अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। लखनऊ में आयोजित इकहत्तरवीं अखिल भारतीय पुलिस एथलेटिक्स प्रतियोगिता में Rajasthan के किस पुलिस खिलाड़ी ने, Rajasthan की किस महिला पुलिस खिलाड़ी ने शॉटपुट में पदक जीता? कंचनार चौधरी ने कांस्य पदक जीता है। लिख लो, इंपॉर्टेंट है, ये आने लायक प्रश्न है, इसमें खेल खिलाड़ी से संबंधित होता है। मैंने पूछा था कि प्रश्न बनेगा और ये प्रश्न आने लायक प्रश्न है। आंसर है कंचनार चौधरी कांस्य पदक है। इनका संबंध चूरू के, चूरू से है, ये चूरू के सुजानगढ़ की रहने वाली है। लखनऊ में आयोजित इकहत्तरवीं अखिल भारतीय पुलिस एथलेटिक्स प्रतियोगिता में Rajasthan की किस पुलिस खिलाड़ी ने महिला शॉटपुट में पदक जीता? आंसर होगा कंचनार चौधरी ने कांस्य पदक जीता। और ये कहाँ की रहने वाली हैं, पूछे इनका संबंध किस जिले से है, तो आपका आंसर होगा चूरू जिले से इनका संबंध है। तो आज हमने आपके साथ इस सेशन में मार्च महीने महीने का Rajasthancurrent Affairs शेयर किया। इसमें महत्वपूर्ण प्रश्न है जो आपके लिए रामबाण साबित होंगे। ये Infusion Notes की टीम ने बड़ी मेहनत से तैयार किए हैं। हमारी साइट पर भी आप विजिट कर सकते हैं Infusion Notes पर, जहां पर प्रत्येक प्रतियोगी परीक्षा के लिए साधारण भाषा व सरल भाषा में तैयार किए हुए नोट्स आपको मिलते हैं। तुरंत प्रभाव से इसकी डिलीवरी की जाती है। Infusion Notes के इंस्टाग्राम पेज पर हम Daily Current Affairs शेयर करते हैं और उसमें से जो भी प्रश्न प्रतियोगी परीक्षा में आते हैं उनका प्रूफ वीडियो हम यूट्यूब पर डालते हैं। इसलिए इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कीजिए और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।